नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। फ्री वीडियो के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लेना। हमारा फ्री वाला टेलीग्राम ये वाला ग्रुप जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। टेस्ट को ध्यान से अटेम्प्ट करिए और बताइए कितना स्कोर आपने किया है, कितने सही किए हैं टोटल क्वेश्चन में से। सभी लोग अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करिए।
Hey friends, welcome to study for civil services. इस वीडियो में हम कवर करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टेस्ट जो UPPCS PRE 2020 के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ हिन्दी माध्यम में होंगे और इसके बारे में मैं आपको बताना चाहूँगी कि आप हमसे पेड ग्रुप के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। आप चाहें तो इन गिवन नंबर्स पर कॉन्टैक्ट कर अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। और आपको यहाँ पर UPSC, अन्य स्टेट पीएससी और किसी भी अन्य EXAM के लिए TEST SERIES और कंप्लीट स्टडी मटेरियल दोनों के ही ऑप्शंस अवेलेबल मिल जाएंगे। इसके साथ ही आप टेलीग्राम पर भी हमसे जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम पर जाकर आपको सर्च करना होगा study for civil services और उसको तुरंत ज्वाइन कर लीजिए ताकि चैनल के जितने भी अपडेट्स हैं आपको आसानी से मिल जाएं। आइए हम स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो के साथ। पहले प्रश्न में बात की गई है कि हड़प्पा शहरों का जो निर्माण है ये लगभग सैंतालीस सौ साल पहले हुआ था, बिल्कुल सही बात है। फिर पूछा गया है कि इन नगरों में से कई ऐसे थे जो दो या दो से ज़्यादा हिस्सों में विभाजित थे, ये भी बात सही है। उसके आगे लिखा हुआ है कि जो पूर्वी भाग होता था वो छोटा और ऊंचाई पर बना था और जो पश्चिमी हिस्सा होता था ये बड़ा होता था और निचले उस पर होता था। तो ये बात गलत हो जाएगी क्योंकि ये उल्टा दे दिया है। जो पश्चिमी हिस्सा होता था ये छोटा होता था और ऊंचाई पर होता था, वहीं पर पूर्वी हिस्सा बड़ा और निचले इलाके में था। और हड़प्पा दिया हुआ है चिनाब नदी के किनारे बसा था, तो ये आपको पता है हड़प्पा कौन सी नदी के किनारे बसा था, रावी नदी के किनारे, ना कि चिनाब नदी के किनारे। तो ये दूसरा और तीसरा कथन गलत है। प्रश्न में हमसे सही नहीं पूछा गया है इसलिए ऑप्शन हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला देखते हैं, महाजनपदों के राजा जो थे कहा गया है वो विशाल किले बनवाते थे और बड़ी सेना रखते थे और कृषि उपज का ये एक बटे तीन हिस्सा जो था वो कर के रूप में वसूलते थे। तो आपको पता है कि वो एक बटे तीन नहीं एक बटे छः वसूलते थे, इसलिए दूसरा कथन गलत है। पशुपालक और आखेटकों को भी कर देना पड़ता था, तो ये बात भी बिल्कुल सही है। पहला और तीसरा कथन हमारा यहाँ पर बिल्कुल सही है, option correct option number C हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, इसमें कहा गया है श्रेणी शिल्पकारों तथा व्यापारियों द्वारा बनाए गए संघ होते थे और जो श्रेणियां थी ये बैंकों के रूप में काम करती थी जहां पर लोग पैसे को जमा करते थे। तो यहाँ पर सही दोनों ही कथन है हमारे, ऑप्शन सी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, उड़ीसा के पाइकों के संदर्भ में हमें कथन दिए गए हैं। पहले में कहा गया है इन्होंने 19वीं सदी के पूर्वार्ध में अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह किया था और फिर कहा गया है जो नेतृत्व किया गया था वो जगबंधु के द्वारा किया गया था और ये भूमि कर में बेतहाशा वृद्धि के कारण असंतुष्ट थे। तो यहाँ पर हमको पाइका विद्रोह के बारे में बताना है कौन सा कथन सही है। तो ये सारे ही कथन सही है, ऑप्शन हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। ये शुरू हुआ था 1817 में पाइका विद्रोह, तो ये ईयर भी इंपॉर्टेंट है। अगला देखते हैं, अब हमको देख सुमेलित करना है यहाँ पर कौन सा स्थल कहाँ पर है। तो इसका आंसर पहले देख लेते हैं। जो करेक्ट ऑप्शन है वो हमारा है ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। तो गुजरात कहाँ पड़ता है, गुजरात में पड़ता है, सॉरी गुजरात में कौन सा पड़ जाएगा, सुरकोटडा और उत्तर प्रदेश में आलमगीरपुर। फिर आता है पंजाब, पंजाब में पड़ता है रोपड़ और हरियाणा में बनावली। तो ये सारे आपको लोकेशंस पता होने चाहिए, कहाँ पर है कौन सा स्थल हड़प्पा कालीन, ये याद कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। बात की गई है कि कश्मीर के शासक जो थे जैनुल अबदीन, इनके संदर्भ में हमें कथन दिए हुए हैं। कहा गया है इन्होंने हिंदुओं के प्रति उदार नीति अपनाई थी, इन्होंने जजिया भी हटाया था और बदशाह के नाम से भी इनको जाना जाता है। तो इनके विषय में ये सारे कथन बिल्कुल सही है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। फिर अगला प्रश्न है, फिर से हमको देखना है कि कौन सा सही सुमेलित नहीं है। तो देख लेते हैं, हौज खास जो है ये अलाउद्दीन खिलजी बिल्कुल सही सुमेलित है, फिरोजाबाद फिरोज शाह तुगलक और आगरा सिकंदर लोदी ये भी बिल्कुल सही है। तुगलकाबाद लिखा हुआ है मोहम्मद बिन तुगलक, तो हमें पता है कि तुगलकाबाद किसने बनाया था, गयासुद्दीन तुगलक ने, तो यहाँ पर ये सुमेलित नहीं है, ऑप्शन डी। फिर वीर शैव आंदोलन के संदर्भ में कहा गया है कि इसके प्रवर्तक बसवन्ना को माना जाता है और इसका विस्तार उत्तर भारत में था। इन्होंने ब्राह्मणवाद का विरोध किया था और कर्मकांडों का भी विरोध किया था। तो हमें यहाँ पर फिर से कौन सा कथन बताना है जो यहाँ पर गलत है। तो आपको पता है कि उत्तर भारत में नहीं दक्षिण भारत में था, बेसिकली ये कर्नाटका में था, तो ये दूसरा वाला जो बी ऑप्शन है ये गलत हो जाएगा। आगे बात की गई है उदयगिरी की गुफाओं के बारे में। कहा गया है कि ये मध्य प्रदेश में स्थित है। यहाँ पर स्थित वराह मूर्ति काफी प्रसिद्ध है और इनका निर्माण जो है वो चंद्रगुप्त द्वितीय के संरक्षण में किया गया था। तो यहाँ पर हमको सही कथन बताना है, ये सारे बिल्कुल सही है, ऑप्शन डी हो जाएगा। इसमें आते हैं कौन सुमेलित है, तो देख लेते हैं। जीव संबोधन लिखा हुआ है बंधु वर्मा और जगन्नाथ विजय रुद्र भट्ट की और कब्बीगर कव हरीश्वर की। तो कौन सा इसमें सुमेलित है? पहला और दूसरा ये बिल्कुल सही है, जो तीसरा है गलत हो जाएगा क्योंकि कब्बीगर कव की हरीश्वर नहीं है, हरीश्वर द्वारा नहीं लिखी गई है। ये क्या है? ये अंध्या ने लिखी है। तो हमने देख लिया है कि ये कप्पीगर कव किसके द्वारा लिखी गई है, अंध्या के द्वारा लिखी गई है। और ये इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि ये पहला शुद्ध कन्नड़ ग्रंथ था, ठीक है, ये पहला शुद्ध कन्नड़ ग्रंथ है। और ये जो हरीश्वर है इनके द्वारा जो ग्रंथ लिखे गए हैं वो है हरीशचंद्र काव्य और सोमनाथ चरित। तो इनका भी इंपॉर्टेंट आपको पता चल गया है, हरीशचंद्र काव्य और सोमनाथ चरित हरीश्वर के द्वारा लिखी गई है। जगन्नाथ विजय बिल्कुल सही मैच्ड है, रुद्र भट्ट का है और जीव संबोधन बंधु वर्मा की, ठीक है। तो इससे आपको पता चल गए हैं काफी सारे राइटर्स। यहाँ पर हमारा करेक्ट ऑप्शन जो हो जाएगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है थांका चित्रकला के संबंध में कहा गया है इसका संबंध बौद्ध धर्म से है और ये प्राकृतिक और खनिज रंगों से बनाई जाती है। ये दोनों कथन बिल्कुल सही है, ऑप्शन सी हो जाएगा।
उसके बाद हमें देखना है कौन सा सुमेलित है। नाको मठ दिया हुआ है उत्तराखंड में, फिर दिया हुआ है स्पितुक मठ सिक्किम में और घूम मठ पश्चिम बंगाल में। तो जो सही सुमेलित है वो ये घूम मठ है क्योंकि ये पश्चिम बंगाल में है, बाकी सही सुमेलित नहीं है। सही आंसर्स देख लेते हैं। नाको मठ है हिमाचल प्रदेश में और जो स्पितुक मठ ये मठ है ये कहाँ पड़ेगा? लद्दाख में। और धनकार मठ जो है ये पड़ेगा हिमाचल प्रदेश में। तो नाको मठ और धनकार मठ पड़ेंगे हिमाचल प्रदेश में, स्पितुक पड़ेगा लद्दाख में और ये जो तीसरा वाला दिया हुआ है घूम मठ ये कहाँ पर पड़ेगा? वेस्ट बंगाल। यहाँ पर करेक्ट आंसर हमारा सी है। फिर देख लेते हैं कौन सा सही है। वेल्लोर का जो सिपाही विद्रोह था ये 1806 दिया हुआ है और पाटीगारों का विद्रोह 1801 से 5 के बीच में, उसके बाद सावंतवादी विद्रोह 1820 में। तो पहला और दूसरा जो है ये बिल्कुल सही है। जो तीसरा सावंतवादी विद्रोह है ये 1820 में नहीं 1844 में हुआ था, ठीक है। तो वेल्लोर का सिपाही विद्रोह 1806 सही हो जाएगा और पाटीगारों का विद्रोह 1801 से 5 सही हो जाएगा। ऑप्शन सी करेक्ट। देखिए धर्म सभा के बारे में इस प्रश्न में दिया हुआ है कि ये राधाकांत देव के द्वारा स्थापित की गई थी, पाश्चात्य शिक्षा का समर्थन किया था और सती प्रथा की समाप्ति के प्रयासों का विरोध किया गया था। यहाँ पर ये तीनों ही कथन बिल्कुल सही हैं। ऑप्शन हमारा करेक्ट डी हो जाएगा। देखिए मैं आपको बता देती हूँ कि ये एक रूढ़िवादी संस्था थी और इसकी स्थापना राधाकांत देव ने 1830 में की थी। इन्होंने सती प्रथा की समाप्ति का विरोध किया था, लेकिन इसके साथ ही पाश्चात्य शिक्षा को इन्होंने प्रोत्साहित करने की बात की थी, ठीक है। तो ये दोनों थोड़ी ऑपोजिट चीज़ें हैं तो हमें कंफ्यूज कर सकती हैं। याद रखिएगा ये तीनों ही कथन जो है वो धर्म सभा के संदर्भ में बिल्कुल सही है। आगे देख लेते हैं। उदारवादियों की रणनीति में शामिल था क्या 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 शामिल था? संवैधानिक दायरे में रहकर विरोध प्रदर्शन, बिल्कुल सही बात है। सरकार का, सरकार को प्रत्यक्ष चुनौती देने की बात कही गई है और फिर कहा गया है इंग्लैंड में भारतीय पक्ष के प्रति समर्थन बढ़ाना। तो पहला और तीसरा बिल्कुल सही है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर। दूसरा इनका नहीं था, ये प्रत्यक्ष चुनौती नहीं दे रहे थे। अगला प्रश्न है विधवा पुनर्विवाह की दिशा में कार्य करने वाले कौन कौन से लोग हैं इनमें से? विष्णु शास्त्री पंडित, करसोनदास मूलजी और डी के कर्वे। तो ये सारे ही हैं जिन्होंने विधवा पुनर्विवाह की दिशा में कदम उठाए थे, ठीक है। तो ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ऑप्शन यहाँ पर डी करेक्ट है। मैं आपको बता देती हूँ, विष्णु शास्त्री पंडित जो थे इन्होंने विधवा पुनर्विवाह एसोसिएशन की स्थापना की थी और करसोनदास मूलजी ने गुजरात में ये जो सत्य प्रकाश की स्थापना की थी जो विधवा पुनर्विवाह से ही संबंधित है। और डी के कर्वे ने क्या किया था, इन्होंने विधवा पुनर्विवाह संघ के सचिव के रूप में कार्य किया था और इसके साथ ही इन्होंने विधवाओं से विवाह विधवाओं के विवाह के लिए पूना में एक आश्रम भी बनवाया था, ठीक है, विधवा आश्रम स्थापित किया था और इन्होंने स्वयं भी एक विधवा से ही विवाह किया था।
तो ये तीनों लोग ही इससे संबंधित है। ऑप्शन डी देख लिया है हमने, करेक्ट है। अहमदिया आंदोलन के बारे में दिया गया है। कहा गया है इसकी शुरुआत जो है वो मिर्ज़ा गुलाम अहमद ने की थी। गैर मुसलमानों के प्रति जिहाद का समर्थन किया था इन्होंने और इसके नेता अपने को हज़रत मोहम्मद का अवतार मानते थे। तो यहाँ पर ऑप्शन हमारा जो सही हो जाएगा वो पहला और तीसरा, यानी कि ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। ये गैर मुसलमानों के प्रति जिहाद का समर्थन इन्होंने नहीं किया था। ठीक है, आगे देख लेते हैं। इन्होंने बल्कि कहा था कि जिहाद को बंद किए जाना चाहिए। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसके विषय में। अगला है संस्था और उसकी स्थापना वर्ष दिया गया है, हमको मिलाना है। तो पहले ऑप्शन देख लेते हैं कौन सा करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर ऑप्शन हमारा सी है। तो इंडिया लीग जो है, इंडियन लीग, ये 1875 और मद्रास महाजन सभा जो है ये अठारह सौ चौरासी और उसके बाद ज़मींदारी एसोसिएशन 1838 में आया और बंग भाषा प्रकाशक सभा जो आई थी ये 1836 में। ठीक है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं। होम रूल आंदोलन कहा गया है एनी बेसेंट का जो होम रूल लीग थी इसकी शाखाएं मद्रास तक सीमित थी और तिलक ने अपनी होम रूल लीग की शाखाएं पूरे देश में खोली थी। तो यहाँ पर हमारा कोई भी इनमें से कथन सही नहीं है क्योंकि ये ऑपोजिट दिया हुआ है। जो तिलक ने शाखाएं खोली थी वो महाराष्ट्र, कर्नाटक, मध्य प्रांत और बरार में खोली थी। ठीक है, और एनी बेसेंट ने अपने होम रूल के अंतर्गत जो शाखाएं खोली थी वो मद्रास के अतिरिक्त पूरे देश में खोली गई थी। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। आगे बात की गई है कौन सुमेलित है। धर्म सभा अभी हमने ऊपर देख लिया है, ये आप समझ गए होंगे। राधाकांत देव बिल्कुल सही है। राधा स्वामी आंदोलन शिवदयाल साहब ये भी सही है। सेवा सदन बहराम जी मालाबारी, तो ये तीनों ही बिल्कुल सही सुमेलित है। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। आर्य समाज ने शुद्धि आंदोलन स्वामी श्रद्धानंद के नेतृत्व में चलाया था और जो शुद्धि आंदोलन था इसके विरोध में तंजीम और तबलीग आंदोलन चलाए गए थे। यहाँ पर हमारे ये दोनों ही कथन बिल्कुल सही है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। बाईसवें प्रश्न में आ गए हैं हम। बात की गई है कांग्रेस ने जो 1928 का कलकत्ता अधिवेशन हुआ था इसके संदर्भ में इसकी अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू ने की थी और इसमें डोमिनियन स्टेटस के लक्ष्य का विरोध सुभाष चंद्र बोस और जवाहरलाल नेहरू ने यहाँ पर इस उसमें किया था। तो जो दूसरा कथन है वो हमारा सही हो जाएगा क्योंकि पहला कथन गलत है। इसकी अध्यक्षता किसने की थी? मोतीलाल नेहरू ने, ना कि जवाहरलाल नेहरू ने। ऑप्शन बी सही है। उसके बाद प्रश्न है कि नवंबर उन्नीस सौ उनतीस में जो दिल्ली घोषणा पत्र जारी किया गया था इसमें क्या मांगे रखी गई थी? तो इसमें लिखा है कि गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस का बहुमत में प्रतिनिधित्व होना चाहिए, राजनीतिक अपराधियों को क्षमादान दिया जाना चाहिए और ये मांगे जो थी वो वाइसरॉय इरविन ने मान ली थी। तो पहला और दूसरा बिल्कुल सही है, तीसरा गलत है क्योंकि वाइसरॉय इरविन ने ये सारी मांगे नहीं मानी थी। ऑप्शन ए करेक्ट है।
गांधी इरविन समझौते के संबंध में दिया हुआ है कि पुलिस जातियों की जांच की मांग सरकार ने अस्वीकार कर दी थी और विदेशी वस्तुओं की दुकानों के सामने शांतिपूर्ण जो विरोध की मांग थी इसको मान लिया गया था। तो ये दोनों यहाँ पर कथन बिल्कुल सही है, ऑप्शन सी हो जाएगा कि जो पुलिस जातियों की जांच की मांग की गई थी उसको तो अस्वीकार कर दिया था, लेकिन जो विदेशी वस्तुओं की दुकानों के सामने शांतिपूर्ण विरोध था उसकी मांग को इन्होंने इरविन ने मान लिया था। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है सांप्रदायिक निर्णय के संदर्भ में कहा गया है कि स्त्रियों को पृथक सांप्रदायिक मताधिकार दिया जाए और उसके बाद बंबई प्रांत में मराठों के लिए सामान्य निर्वाचन क्षेत्रों में से सात स्थान आरक्षित किए गए थे। तो यहाँ पर सांप्रदायिक निर्णय आप समझ गए होंगे, ये किसकी बात हो रही है यहाँ पर, कम्युनल अवार्ड की बात हो रही है। पहला जो कथन है ये भी सही है और दूसरा भी सही है, इसलिए ऑप्शन हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और ये कब हुआ था? ये 16 अगस्त 1932 को रामसे मैकडोनल्ड ने सांप्रदायिक अवार्ड्स की घोषणा की थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अखिल भारतीय अस्पृश्यता विरोधी लीग, इसका गठन किस वर्ष हुआ था? 1932 में। ऑप्शन ए करेक्ट है यहाँ पर। और 1932 में महात्मा गांधी ने अखिल भारतीय अस्पृश्यता विरोधी लीग की स्थापना की थी। ठीक है, फिर संघर्ष समझौता संघर्ष की नीति, इस पे हमें देखना है। कहा गया है नेहरू इस रणनीति से असहमत थे और इस नीति का समर्थन किसने किया था? गांधी के नेतृत्व वाला जो तबका था, जो गुट था, उसने इसका समर्थन किया था। ये दोनों बिल्कुल सही हैं, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। भारत शासन अधिनियम 1935, कहा गया है कि संघीय विधानमंडल के जो उच्च सदन के सदस्यों का चुनाव अप्रत्यक्ष विधि के द्वारा किया जाना था और निम्न सदन के सदस्यों का चुनाव प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा किया जाना था। फिर गवर्नर जनरल दोनों सदनों का संयुक्त अधिवेशन बुला सकता था। यहाँ पर हमारा दूसरा कथन सही हो जाएगा, पहला कथन गलत है। ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। इसमें एक बात सामान्य प्रश्न के विपरीत थी और इसमें कहा गया था कि जो उच्च सदन के सदस्यों का चुनाव है वो प्रत्यक्ष विधि द्वारा किया जाएगा और निम्न सदन के सदस्यों का जो चुनाव था वो अप्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा किया जाना था। तो ये आप समझ गए होंगे, ऑपोजिट दिया हुआ है इसलिए ये गलत है। आगे बढ़ते हैं। अगस्त प्रस्ताव में क्या-क्या प्रावधान शामिल थे? तो भारत के लिए पूर्ण स्वराज की बात, युद्ध सलाहकार समिति का गठन जिसमें भारतीयों को भी शामिल किया जाना था, और द्वितीय विश्व युद्ध के बाद संविधान सभा का गठन। तो यहाँ पर पहला जो है वो गलत है, ऐसी कोई बात नहीं हुई थी, लेकिन दूसरा और तीसरा कथन सही है, ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर सही। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
कैबिनेट मिशन के संदर्भ में दिया हुआ है कि पाकिस्तान के गठन की मांग को इन्होंने अस्वीकार किया था और कार्यपालिका और व्यवस्थापिका को केंद्रीय और प्रांतीय स्तर पर विभाजन करने की बात कही गई थी। ये कैबिनेट मिशन की बात हो रही है, यहाँ पर हमारा पहला कथन बिल्कुल सही है, दूसरा जो है ये गलत हो जाएगा। ठीक है, इन्होंने ऐसी कोई बात नहीं कही थी, बल्कि इन्होंने कहा था कि कैबिनेट मिशन ने कहा था कि कार्यपालिका और व्यवस्थापिका का त्रिस्तरीय विभाजन होना चाहिए, केंद्र, प्रांत और समूह, ये इन्होंने सुझाया था। ठीक है, तो यहाँ पर हमने देख लिया है, ऑप्शन हमारा ए करेक्ट होगा। फिर देखते हैं पंचायती राज के संदर्भ में कहा गया है, पंचायती राज जो है ये राज्य सूची का विषय है और त्रिस्तरीय पंचायती स्तर 20 लाख से अधिक जनसंख्या वाले राज्यों में लागू होगा। तो यहाँ पर सही नहीं पूछा गया है, ये दोनों ही सही है, इसलिए ऑप्शन हमारा करेक्ट डी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, संविधान का जो अनुच्छेद 324 है, इसके अनुसार निर्वाचन आयोग निम्नलिखित में से किनके चुनाव के लिए जिम्मेदार होता है? लोकसभा के सदस्यों के, विधानसभा के सदस्यों के और उपराष्ट्रपति के। तो इन सभी के लिए जिम्मेदार होता है। ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा? Option D. संघ लोक सेवा आयोग से संबंधित कथन दिए गए हैं। कहा गया है इसके जो सदस्य हैं वो कार्यकाल के बाद राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष के तौर पर नियुक्त किए जा सकते हैं। सदस्य पुनर्नियुक्ति के पात्र नहीं होंगे। अध्यक्ष व सदस्यों की जो सेवा शर्तें हैं वो संसद द्वारा निर्धारित की जाती हैं। तो पहला और दूसरा कथन बिल्कुल सही है। तीसरा जो कथन है ये गलत है। यहाँ पर यहाँ पर संसद नहीं राष्ट्रपति होगा। ठीक है, संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और जो सदस्य हैं उनकी सेवा शर्तों का निर्धारण कौन करता है? राष्ट्रपति। इसलिए यहाँ पर हमारा जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला देखते हैं, वित्त आयोग के संदर्भ में कहा गया है इसके सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, पुनर्नियुक्ति नहीं की जा सकती और सिफारिशें जो है वो यहाँ पर सलाहकारी होती हैं। तो ऐसा यहाँ पर पुनर्नियुक्ति से संबंधित कोई प्रावधान नहीं है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा इसलिए। फिर आगे देखते हैं, अब हमको बताना है कौन सा कहाँ से लिया गया है। तो समवर्ती सूची का जो कॉन्सेप्ट है ये कहाँ से लिया गया है? ये लिया गया है ऑस्ट्रेलियाई संविधान से। और उसके बाद हम देखते हैं, ऑप्शन देख लेते हैं, पहले मैं आपको बता देती हूँ ताकि आप भी मैच कर सकें। ऑप्शन बी करेक्ट है यहाँ पर। और फिर देखते हैं राष्ट्रपति पर महाअभियोग, तो ये कनाडा के संविधान से लिया गया है, सॉरी ये लिया गया है अमेरिकी संविधान से। पहला हो गया है चौथे से मिलेगा और बी मिलेगा पहले से, और सी जो उच्चतम न्यायालय का परामर्शी न्याय निर्णय है ये लिया गया है कनाडा से, और संविधान संशोधन की विधि जो है ये ली गई है साउथ अफ्रीका से। ठीक है, तो एक बार ये देख लीजिएगा। हम अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। सीएजी के संदर्भ में दिया गया है कि इसका जो वेतन और सेवा शर्तें हैं ये राष्ट्रपति निर्धारित करते हैं, और इनका जो कार्यकाल है, जो कार्यालय है, इसके प्रशासनिक व्यय भी भारत की संचित निधि पर भारित होंगे। तो यहाँ पर दूसरा कथन जो है वो हमारा सही हो जाएगा। पहला कथन गलत है क्योंकि इसको निर्धारित राष्ट्रपति के द्वारा नहीं किया जाता है, ये संसद के द्वारा निर्धारित किया जाता है। ठीक है, फिर भारतीय संविधान की दूसरी अनुसूची में किनके वेतन की चर्चा की गई है? तो राज्य विधान परिषदों के उपसभापति, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, प्रधानमंत्री एवं मुख्यमंत्री। तो इनकी नहीं की गई है, बाकी ये तीनों की की गई है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। देखिए, भारत के महान्यायवादी के संबंध में कहा गया है कि ये भारत सरकार के पूर्णकालिक वकील हैं। तो ये गलत है क्योंकि ये पूर्णकालिक वकील नहीं होते हैं, ठीक है, क्यों ये सरकारी कर्मचारी की श्रेणी में नहीं आते हैं और इन्हें संसद सदस्य की तरह सभी भत्ते और विशेषाधिकार प्राप्त हैं, बिल्कुल सही बात है। इनका कार्यकाल संविधान द्वारा निश्चित है, ये भी गलत है। तो सही नहीं पूछा गया है यहाँ पर हमसे, तो यहाँ पर एक और तीसरा हमारा सही नहीं है, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगले प्रश्न को देख लेते हैं। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग, कहा गया है ये एक संवैधानिक संस्था है, संवैधानिक संस्था नहीं है ये। उसके बाद कहा गया है कि तो यहाँ पर ये पहला गलत हो गया है क्योंकि ये संवैधानिक नहीं है, एक सांविधिक संस्था है जिसका निर्माण उन्नीस सौ तिरानवे के एक एक्ट के द्वारा किया गया था। फिर कहा गया है मानवाधिकार उल्लंघन की स्थिति में दंड दे सकता है, ये बिल्कुल भी दंड नहीं दे सकते हैं, ये सिर्फ सलाह दे सकते हैं और ये पीड़ित की आर्थिक सहायता दे सकते हैं। तो ये पीड़ित को आर्थिक सहायता भी नहीं दे सकते हैं, बल्कि आर्थिक सहायता की सिफारिश कर सकते हैं। तीनों ही यहाँ पर हमारे कथन गलत हो जाएंगे, ऑप्शन डी इसलिए सही हो जाएगा क्योंकि सही नहीं पूछा गया है। अगला देखते हैं, समिति और उसके प्रमुख। तो संघीय संविधान समिति जो है इसके प्रमुख कौन थे? इसके प्रमुख थे जवाहरलाल नेहरू। और फिर प्रांतीय संविधान समिति के प्रमुख कौन थे? वल्लभ भाई पटेल। प्रारूप समिति आपको पता है इसके प्रमुख थे डॉक्टर बी आर अंबेडकर और संचालन समिति के प्रमुख थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। फिर अगला देख लेते हैं। कहा गया है संविधान संशोधन विधेयक के संदर्भ में राष्ट्रपति के पास वीटो शक्ति नहीं होती है और संसद को संदेश के भेज सकते हैं। ये संसद में 12 सदस्यों को मनोनीत करते हैं। तो कौन सा यहाँ पर हमारा कथन सही हो जाएगा? ऑप्शन डी सही है क्योंकि ये तीनों के तीनों ही कथन सही हैं। अगला देखते हैं, उपराष्ट्रपति के चुनाव संबंधी विवाद में चुनाव आयोग का निर्णय जो होता है वो अंतिम होता है और उपराष्ट्रपति पद पर कोई व्यक्ति अधिकतम कितने बार बैठ सकता है? तीन बार। तो अधिकतम की कोई सीमा संविधान में नहीं दी गई है और चुनाव जो आयोग है उसका निर्णय अंतिम नहीं होता है। किसका निर्णय अंतिम होगा? वो होगा सर्वोच्च न्यायालय का। ठीक है, तो प्रश्न में हमसे सही नहीं पूछा गया है इसलिए ऑप्शन यहाँ पर हमारा सी हो जाएगा। आगे देखते हैं, संविधान में किचन कैबिनेट शब्द का प्रयोग किया गया है, तो ये नहीं किया गया है, आपको पता है ऐसा कोई भी टर्म यूज नहीं हुआ है। उसके बाद कहा गया है ये निर्णयन प्रक्रिया को तेज बनाती है। तो किचन कैबिनेट बेसिकली होता क्या है? किचन कैबिनेट शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है, लेकिन ये एक छोटा सा निकाय होता है जिसमें जो प्रधानमंत्री होते हैं उनके साथ कुछ प्रभावशाली जो मंत्रीगण होते हैं उनको शामिल किया जाता है और यहाँ पर निर्णयन प्रक्रिया को तेज बनाता है, ये बात सही है। यहाँ पर जो हमारा कथन सही पूछा गया है वो ऑप्शन बी हो जाएगा।
आगे देखते हैं। पहला कथन है कि अनुच्छेद 324 के अंतर्गत निर्वाचनों की का निरीक्षण, निर्देशन और नियंत्रण करने के लिए निर्वाचन आयोग की स्थापना की गई है। बिल्कुल सही बात है। संविधान में उल्लिखित है कि निर्वाचन आयोग में कुल तीन सदस्य होंगे। तो क्या सदस्यों के बारे में जो हमारा संविधान है उसमें कुछ उल्लिखित है तो ये गलत हो जाएगा। ऑप्शन हमारा एक ही करेक्ट है, दूसरा सही नहीं होगा यहाँ पर, क्योंकि कुल सदस्यों की संविधान में बात नहीं की गई है, इसलिए ये वाला कथन गलत है। पहला सही है, हमने देख लिया है ऑप्शन ए। फिर कहा गया है सदन में विपक्ष के नेता का जो पद है ये एक संवैधानिक पद है और विप कार्यालय का उल्लेख सदन के नियमों में किया गया है। तो ऐसा कोई भी उल्लेख जो है वो संविधान में नहीं किया, इसलिए गलत है, और इसका भी उल्लेख सदन के नियमों में नहीं किया गया है, इसलिए ऑप्शन डी हो जाएगा हमारा करेक्ट। आगे देखते हैं धन विधेयक के संदर्भ में सही कथन का चुनाव करना है। इसे सदन में पेश करने के लिए राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति की आवश्यकता नहीं होती है। और उसके बाद कहा गया है कि राज्यसभा अधिकतम एक माह के लिए रोक सकता है, तो ये भी आप समझ गए होंगे, पहले और दूसरे दोनों ही कथन गलत हो चुके हैं अभी तक। और ये राष्ट्रपति को धन विधेयक की अन, को अनिवार्यता स्वीकृति देनी होती है। उसके बाद राष्ट्रपति इसे पुनर्विचार के लिए नहीं लौटा सकता। तो कौन सा हमारा यहाँ पर कथन जो है वो सही हो जाएगा? ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, देखिए यहाँ पर मैं एक क्लेरिफिकेशन देना चाहूँगी कि आप कंफ्यूज हो गए होंगे कि यहाँ पर ये तीसरा भी सही होना चाहिए। ये सही नहीं है, क्योंकि जब धन विधेयक की बात होती है तो राष्ट्रपति स्वीकृति या अस्वीकृति दे सकते हैं, लेकिन उसको रिटर्न नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो अनिवार्यता स्वीकृति यहाँ पर गलत हो जाएगा, इसीलिए ये वाला गलत है, ऑप्शन डी करेक्ट है। फिर हम देखते हैं अगला प्रश्न, भारत की संचित निधि के संदर्भ में कहा गया है जो उस पर भारत व्यय होता है उसमें क्या क्या शामिल होता है। उच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश हैं उनकी पेंशन, जो संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष हैं उनका वेतन, और जो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश हैं उनका वेतन। तो पहला और दूसरा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, तीसरा गलत है क्योंकि उच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश हैं उनका वेतन भारत की संचित निधि पर भारत व्यय में शामिल नहीं होता है। आगे बढ़ते हैं, बात की गई है कि किन मामलों में राज्यसभा और लोकसभा की स्थिति समान है। तो संविधान संशोधन विधेयक, राष्ट्रपति पर महाभियोग और धन विधेयक के मामले में। तो कौन से में समान है? पहले और दूसरे में। धन विधेयक में लोकसभा के पास राज्यसभा से ज्यादा शक्तियां हैं, आपको पता है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर। फिर हम देखते हैं संविधान के अनुच्छेद 114 में धन विधेयक का उल्लेख किया गया है और ये जो विधेयक है किसी भी सदन में प्रस्तुत किया जा सकता है। राज्यसभा लोकसभा द्वारा पारित तथा प्रेषित धन विधेयक में संशोधन कर सकती है। जो राज्यसभा है वो धन विधेयक में संशोधन कर सकती है। तो यहाँ पर ये तीनों कथन बिल्कुल गलत है हमारे।
सही नहीं पूछा गया है तो ये तीनों कथन यहाँ पर गलत हो जाएँगे। क्यों गलत हो जाएँगे? क्योंकि धन विधेयक के बारे में कौन से कथन में दिया, कौन से अनुच्छेद में दिया गया है? अनुच्छेद 110 में। और ये विधेयक किसी भी सदन में प्रस्तुत नहीं हो सकता, केवल लोकसभा में प्रस्तुत किया जा सकता है और राज्यसभा इसमें कोई भी संशोधन नहीं कर सकती है। ठीक है? और यदि धन विधेयक लोकसभा द्वारा पारित किया जाता है और राज्यसभा में उसको भेजा जाता है तो वो चौदह दिन की अवधि के भीतर ही लोकसभा को अगर नहीं लौटाते हैं तो उसके बाद उसको पारित मान लिया जाता है। अगले प्रश्न की तरफ़ देख बढ़ते हैं। राज्यपाल के संदर्भ में कहा गया है, राज्य विधानसभाओं में, विधानसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय के दो व्यक्तियों को मनोनीत कर सकता है और ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद पर पद को धारण करते हैं और राज्यपाल को शपथ उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के द्वारा दिलवाई जाती है। तो कौन सा यहाँ पर हमारा कथन सही है? दूसरा जो कथन है यहाँ पर सही है, इसलिए ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। पहला आपको पता है, अब मनोनयन जो है वो खत्म हो गया है आंग्ल भारतीय समुदाय के व्यक्तियों का। और पहली बात तो जो होता भी था तो वहाँ पर एक इंसान को मनोनीत किया जाता था, ना कि दो को। और इसको कौन से संविधान संशोधन के द्वारा समाप्त किया गया है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप कमेंट कर कर बताइएगा अगर आपको पता है इसका आंसर तो। यहाँ पर जो तीसरा दिया हुआ है, उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को दिलवाते हैं ये शपथ, ये भी गलत है, क्योंकि कौन दिलवाता है? क्योंकि राज्यपाल को जो शपथ दिलवाई जाती है वो उच्चतम नहीं, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के द्वारा दिलवाई जाती है। ठीक है, तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर हमने देख लिया है, बी करेक्ट है। फिर हम देखते हैं अगला प्रश्न। ये गर्त दिए हुए हैं, हमें बताना है कौन सा सही सुमेलित है। पहला दिया हुआ है मारियाना ग्रंथ, गर्त सॉरी, ये अटलांटिक नहीं पैसिफिक ओशियन यानी कि प्रशांत महासागर में है। फिर कहा गया है सुंडा गर्त, ये हिंद महासागर में, बिल्कुल सही है, यही हमारा सही सुमेलित हो जाएगा। और प्यूर्टो रिका जो है ये पड़ता है अटलांटिक महासागर में और यूरेशियन बेसिन पड़ता है आर्कटिक महासागर में। ठीक है, फिर आगे देखते हैं कौन भौतिक अपक्षय अपक्षय की प्रक्रिया है। तो पहले में कहा गया है कार्बोनेशन, फिर लवण अपक्षय और तुषार वेजिंग। तो इनमें से कौन सी हो जाएगी? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, दूसरा और तीसरा। देखिए इनके इंग्लिश टर्म्स में बता देती हूँ आपको, क्योंकि कई बार हिंदी थोड़ी टफ हो जाती है समझना। तो लवण अपक्षय है सॉल्ट वेदरिंग और तुषार वेजिंग क्या हुआ, फ्रॉस्ट वेजिंग। ठीक है, तो ये भौतिक अपक्षय प्रक्रिया है, इन दोनों का ही इसमें ये होती हैं, इसमें शामिल। ऑप्शन हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। फिर अगला प्रश्न आया है, इसमें कहा गया है कौन सा सही सुमेलित है। तो हाइग्रोफाइट्स जो है वो कहा गया है भूमध्य रेखीय उष्ण आर्द्रता वाली वनस्पति होती है, और फिर लिथोफाइट्स कड़ी चट्टान में उगने वाली वनस्पति है, और जेरोफाइट्स कहा गया है शीतोष्ण कटिबंध क्षेत्र की जो वनस्पति होती है वो। तो पहला और दूसरा सही है। जो जीरोफाइट्स होते हैं ये कौन से होते हैं? ये होते हैं उष्ण कटिबंधीय मरुस्थलीय क्षेत्रों की वनस्पति। ठीक है, उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में होता है। और शीतोष्ण जो दिया हुआ है ये होते हैं मेसोफाइट्स। ठीक है, मेसोफाइट्स।
फिर पृथ्वी की छह जो बड़ी प्लेटें हैं उनमें कौन कौन सी प्लेट शामिल है? तो पहले तो आपको सारी छह प्लेटों के नाम पता होने चाहिए। एक हो गई अमेरिकी प्लेट, फिर अफ्रीकी प्लेट, यूरेशियाई plate, Indo Australian plate, Prashant plate और अंटार्कटिका प्लेट। तो इससे आप आंसर अभी तक समझ गए होंगे। ऑप्शन हमारा पहला और दूसरा हो जाएगा। अरेबियन प्लेट इसमें शामिल नहीं है। ज्वालामुखी उद्गार से निकलने वाले पदार्थों में क्या क्या शामिल है? लेपिली, प्यूमिक, पायरोक्लास्ट, लावा और राख। तो यहाँ पर सभी कुछ शामिल हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा। जो प्यूमिक स्टोन आपने नाम सुना होगा वो यही होता है जो ज्वालामुखी उद्गार से निकलता है। फिर आगे प्रश्न देख लेते हैं। कहा गया है पीलियन तुल्य ज्वालामुखी में मैग्मा अत्यधिक अम्लीय और चिपचिपा होता है। वहीं हवालियन जो तुल्य ज्वालामुखी होता है इसमें लावा तरल और क्षारीय होता है। तो कौन सा ऑप्शन यहाँ पर हमारा करेक्ट हो जाएगा? ऑप्शन सी, क्योंकि दोनों ही बिल्कुल सही दिए हुए हैं। अरीट की बात की गई है, ये किसके द्वारा बनाई गई भू आकृति है? तो ये हिमानी के द्वारा बनाई गई भू आकृति है। ये हमें देखना है, बांध और नदियां दी हुई है, कौन सी सही सुमेलित है। कोलोराडो बांध जो है, कोलोराडो नदी, इस पर हूबर बांध बना हुआ है, और जाम्बेजी नदी पर करीबा बांध, नील नदी पर आसवान बांध। तो ये तो आपको पक्का ही पता होगा, ये दोनों भी बिल्कुल सही है। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। कि इसमें पहला कथन दिया हुआ है कि महाद्वीपीय प्रभाव के कारण दैनिक तापांतर में वृद्धि होती है, बिल्कुल सही बात है। और मेघाच्छादित समयावधि में तापांतर जो है वो कम होता है, तो ये भी कथन सही है। सही नहीं पूछा गया है तो दोनों सही है, इसलिए ऑप्शन डी हो जाएगा। फिर हम देखते हैं रोजबी तरंग, इसके नाम से किसे जाना जाता है? तो ध्रुवीय रात्रि में जो जेट स्ट्रीम होती है, या ध्रुवीय वाताग्री जेट स्ट्रीम, या उपोष्ण पछुआ जेट और उष्ण कटिबंधीय पूर्वी जेट स्ट्रीम। यहाँ पर जो हमारा करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी ध्रुवीय वाताग्री जेट स्ट्रीम को रॉस्बी स्ट्रीम कहते हैं। ठीक है, ये 30 डिग्री से 70 डिग्री उत्तरी अक्षांश के मध्य 9 से 12 किलोमीटर की ऊंचाई पर हमको मिलती है। अगले प्रश्न को देख लेते हैं। इन नदियों को उनकी समाप्ति स्थल से हमें सुमेलित करना है। वेजर नदी दी हुई है, नीस्टर, विस्तुला और यूराल। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं ऑप्शन हमारा कौन सा करेक्ट हो जाएगा। पहले ऑप्शन बी करेक्ट है, यानी कि वेजर नदी कहाँ जाकर समाप्त होती है? उत्तरी सागर में। नीस्टर नदी काला सागर में, और विस्तुला नदी समाप्त होती है बाल्टिक सागर में, और अंत में यूराल नदी होती है कैस्पियन सागर में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कौन सी नदी अपने उद्गम स्थल से सुमेलित है? तो पराना नदी बताई गई है पश्चिमी कॉर्डिलेरा में, जबकि ये है ब्राजीलियन उच्च भूमि में, तो पहला गलत हो गया हमारा। और फिर जापुरा नदी एंडीज पर्वत बिल्कुल सही है, और ओरिनोको नदी ये दी गई है ब्राजीलियन उच्च भूमि में, ये गलत है क्योंकि ये है पश्चिमी कॉर्डिलेरा में। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, केवल दूसरा सही है। परानी जो ये पराना नदी है ये ब्राजीलियन उच्च भूमि में, और ओरिनोको नदी पश्चिमी कॉर्डिलेरा में, और जापुरा नदी एंडीज पर्वत में।
फिर मेलानेशिया द्वीप समूह कहाँ पर स्थित है? तो ये आपको पता होगा, इसका आंसर इजी क्वेश्चन है, ये स्थित है प्रशांत महासागर में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। बात की गई है किस राज्य से कर्क रेखा नहीं गुजरती है। तो ये कर्क रेखा, मकर रेखा और जो हमारा इक्वेटर है कौन से राज्य से गुजरता है, कौन से देश से गुजरता है, इसको एक बार देख लीजिएगा, ऐसे क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो यहाँ पर जो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number D, one two और थ्री यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि कर्क रेखा ना ही बिहार से गुजरती है, ना ही मणिपुर से, ना ही मेघालय से, लेकिन पश्चिम बंगाल से ये गुजरती है। कहाँ कहाँ से गुजरती है? ये आठ राज्यों से गुजरती है, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। ठीक है, तो नॉर्थ ईस्ट की जो स्टेट्स हैं उनमें हम कंफ्यूज हो जाते हैं, याद रखिएगा। तो नॉर्थ ईस्ट में त्रिपुरा और मिजोरम है। अगला प्रश्न देखते हैं, बांग्लादेश से सीमा साझा करने वाले भारतीय राज्य कौन कौन से हैं इनमें से? मेघालय, त्रिपुरा और असम। तो मेघालय करता है सीमा साझा और उसके बाद त्रिपुरा भी करता है और असम भी करता है। त्रिपुरा तो तीन तरफ से घिरा हुआ है बांग्लादेश से, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन जो है वो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, पूछा गया है कि वो कौन सी नदी है जिसका अपवाह क्षेत्र दक्षिण भारत का चावल का कटोरा कहा जाता है। तो वो कौन सी नदी है? यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा कावेरी, ऑप्शन सी। झील और स्थान दिया गया है, करेक्ट आंसर यहाँ पर देख लेते हैं, ऑप्शन सी करेक्ट होगा, यानी कि पंचभद्रा जो झील है ये बाड़मेर में है, और उसके बाद ढेबर जो झील है ये उदयपुर में है, और तवा वोहर जो झील है ये होशंगाबाद में, और सोंगमो गंगटोक में। ठीक है, तो पंचभद्रा कहाँ हो गई? बाड़मेर में हो गई, ढेबर हो गई उदयपुर में, और तवा वोहर जो है ये होशंगाबाद में हो गई, और सोंगमो कहाँ पर है? गंगटोक में। तो अगला प्रश्न है हमारा, मृदा को हमें पहचानना है। कहा गया है इस मृदा का निर्माण बेसाल्ट चट्टान के अपक्षय और अपरदन से हुआ है और ये शुष्क कृषि के लिए महत्वपूर्ण है, और इसमें टेटेनीफेरस मैग्नेटाइट पाया जाता है। तो ये कौन सी मृदा है, किस कौन सी मृदा की बात की जा रही है? जलोढ़, लाल, लेटराइट या काली। तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन हमारा काली मिट्टी है। ठीक है, याद रखिएगा ये टेटनीफेरस मैग्नेटाइट किसमें पाया जाता है? काली मिट्टी में पाया जाता है। ये भी प्रश्न बन सकता है, इंपॉर्टेंट है। फिर हमको देखना है कौन सा सही सुमेलित है। राउरकेला इस्पात संयंत्र जर्मनी की मदद से बनाया गया था, दुर्गापुर इस्पात संयंत्र जो है वो सोवियत संघ, और बोकारो इस्पात संयंत्र ब्रिटेन। यहाँ पर जो हमारा करेक्टली मैच्ड है वो केवल पहला करेक्टली मैच्ड है, क्योंकि जो दुर्गापुर है इसको ब्रिटेन की मदद से बनाया गया था और बोकारो को बनाया गया था सोवियत संघ की। ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
फिर रेलवे जोन और उनका मुख्यालय हमको देखना है, कौन सा सही सुमेलित है। तो जो सही सुमेलित है वो मैं आपको बता देती हूँ। डी वाला जो है ये सही सुमेलित है। दक्षिण मध्य रेलवे जो है ये सिकंदराबाद में है, बाकी ये गलत दिए हुए हैं। पश्चिमी मध्य रेलवे कहाँ पर पड़ता है? जबलपुर में। और पूर्वोत्तर रेलवे जो है ये गोरखपुर में पड़ता है। और दक्षिण पूर्व रेलवे कहाँ पर पड़ता है? कोलकाता में। फिर से सुन लीजिए, ये पश्चिमी जो मध्य रेलवे है ये जबलपुर में पड़ता है, पूर्वोत्तर रेलवे जो है ये गोरखपुर में पड़ता है। बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि उत्तर प्रदेश आप पीसीएस का EXAM देने जा रहे हैं। और फिर दक्षिण पूर्व रेलवे कहाँ पर पड़ता है? कोलकाता में, ठीक है। और दक्षिण मध्य रेलवे बिल्कुल सही दिया हुआ है, सिकंदराबाद। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। Long term reverse repo operation यानी एलटीआरओ के संदर्भ में कहा गया है, इसके तहत बैंकों को लंबी अवधि के ऋण भी एक दिन के रेपो दर पर उपलब्ध कराए जाते हैं और core banking solutions e Kuber platform के माध्यम से उपलब्ध कराया जाता है इसे, और इससे बैंकिंग प्रणाली में तरलता को बढ़ावा मिलता है। ये सारे कथन बिल्कुल सही हैं। लॉन्ग टर्म रेपो ऑपरेशंस के लिए, long term reverse repo operations के लिए ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। आईएमएफ के एसडीआर बास्केट में, एसडीआर मतलब स्पेशल ड्रॉइंग राइट्स, इस बास्केट में क्या-क्या शामिल है? Euro, American dollar, pound sterling और रुपया। तो अगर आपको पता है कि इसमें रुपया शामिल नहीं है तो आप इसको आंसर कर सकते हैं। ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर option number C, one, two और थ्री शामिल है। इसके अलावा जापानीज येन और रेनमिनबी जो चीनी वो है करेंसी, वो भी शामिल है इसमें। लघु खनिजों के बारे में कहा गया है, उनके कानून, रॉयल्टी और प्रशासनिक कार्य राज्यों को सौंपे जाते हैं। फिर कहा गया है कि जिप्सम एक लघु खनिज है, तो इसमें हमको सही कथन बताना है, ये दोनों कथन बिल्कुल सही है, ऑप्शन सी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रीय खनिज नीति 2019 के बारे में कहा गया है कि 2014 की नीति का इसने स्थान लिया है और ईंधन और कोयला खनिज को इसमें शामिल नहीं किया गया है। ये खनन को उद्योग का दर्जा दिया गया है इसके माध्यम से। तो यहाँ पर पहला जो है ये गलत है, दूसरा और तीसरा बिल्कुल सही है। पहला इसलिए गलत है क्योंकि ये इसने जिस नीति का स्थान लिया है वो 2008 में आई थी, ना कि 2004 में। अगला प्रश्न है, दीनदयाल ग्राम ज्योति योजना के संबंध में कहा गया है ये एक केंद्र प्रायोजित योजना है, ग्रामीण विद्युतीकरण निगम द्वारा विनियमित और कार्यान्वित किया जाता है और यह ग्रामीण घरेलू और कृषि उपयोग के लिए अलग फीडर लाइनों का प्रस्ताव करता है। तो इसमें हमें कथन कौन सा सही है ये बताना है। इसमें दूसरा और तीसरा कथन सही है, पहला कथन गलत हो जाएगा क्योंकि ये एक केंद्रीय क्षेत्र की योजना है जिसका अर्थ है कि ये पूरी तरह से संघ सरकार द्वारा वित्त पोषित है। ठीक है, देखिए, यहाँ पर केंद्र प्रायोजित योजना लिखा है तो आप कंफ्यूज मत होइएगा। जब कोई भी योजना सेंट्रली स्पॉन्सर्ड होती है तो उसका मतलब ये नहीं होता है कि उसका सारा पैसा जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वही देगी। तो यहाँ पर जो योजना है दीनदयाल ग्राम ज्योति योजना, इसको पूर्ण रूप से इसका जो पैसा है वो वित्त पोषित केंद्र सरकार के द्वारा होगी। इसीलिए यहाँ पर हमारा जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो सी हो जाएगा, पहला गलत है, ठीक है। अगला देखते हैं, न्यू डेवलपमेंट बैंक के संदर्भ में कहा गया है इसका मुख्यालय जो है वो वुहान में है। इसकी स्थापना के समझौते पर छठे ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में हस्ताक्षर किए गए थे और इसके सदस्य जो है वो केवल एशियाई देश हो सकते हैं। ब्रिक्स देशों की बैंकों में हिस्सेदारी मतदान शक्ति के 50 फीसदी से कम नहीं हो सकती है। तो यहाँ पर हमें सही कथन का चुनाव करना है। जो दूसरा कथन है बी, ये बिल्कुल सही है, बाकी कथन गलत दिए हुए हैं। इसका जो मुख्यालय है ये वुहान में नहीं है, ये कहाँ पर है? देखिए, इसका मुख्यालय वुहान में ना होकर शंघाई में है। तो न्यू डेवलपमेंट बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? शंघाई में। दूसरा कथन हमारा सही है और तीसरे में लिखा हुआ है इसके सदस्य केवल एशियाई देश हो सकते हैं, तो ऐसा नहीं है। यूनाइटेड नेशंस यानी कि संयुक्त राष्ट्र के सभी सदस्य इस बैंक के सदस्य हो सकते हैं। लेकिन एक पॉइंट ये है कि जो ब्रिक्स राष्ट्र हैं उनकी हिस्सेदारी कभी भी मतदान शक्ति में 50% से कम नहीं हो सकती, इसलिए यहाँ पर ये वाला कथन भी हमारा गलत हो गया है। और ये जो छठे ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की बात की जा रही है ये कब हुआ था? ये छठा हुआ था फोर्टालेजा में, ठीक है। फोर्टालेजा में 2014 में हुआ था ये छठा, जिसके जब इसमें हस्ताक्षर किए गए थे। अगला देख लेते हैं, निधि कंपनीज के संदर्भ में कहा गया है इसका जो नियमन है वो वित्त मंत्रालय के तहत किया जाता है। ये आपसी लाभ के सिद्धांत यानी कि प्रिंसिपल ऑफ म्यूचुअल बेनिफिट्स पर आधारित है और ये कंपनी सभी लेन देन अपने सदस्यों के बीच ही करती है। तो कौन सा कथन यहाँ पर सही है? दूसरा और तीसरा कथन बिल्कुल सही है। पहला कथन हमारा यहाँ पर गलत हो जाएगा क्योंकि केंद्र सरकार ने कंपनी अधिनियम 2013 के तहत निधि कंपनियों से संबंधित प्रावधानों में संशोधन किया है और ये जो निधि कंपनी है ये किसकी श्रेणी में आ जाती है? एनबीएफसी की श्रेणी में आ जाती है और आरबीआई के पास इनकी जमा और स्वीकृति जो गतिविधियां हैं उनसे संबंधित निर्देश जारी करने की शक्तियां हैं। तो ऑप्शन यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला है जल जीवन मिशन के बारे में कहा गया है जल संसाधन नदी विकास और गंगा कायाकल्प विभाग ने इस मिशन को शुरू किया है। और फिर कहा गया है मिशन का उद्देश्य है कि 2024 तक सभी शहरी घरों में पाइप्ड पानी की आपूर्ति करना। यहाँ पर ये दोनों कथन जो है बिल्कुल सही है, इसलिए ऑप्शन जो हमारा करेक्ट हो जाएगा वो हो जाएगा, देखिए सॉरी यहाँ पर सही पूछा गया है और ये दोनों जो कथन है वो गलत है, इसलिए ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर। गलत क्यों है? क्योंकि इसको जल शक्ति मंत्रालय के तहत पेयजल और स्वच्छता विभाग ने ये मिशन चालू किया है, ठीक है। और यहाँ पर वर्ष तो 2024 सही दिया हुआ है, लेकिन बात शहरी घरों में नहीं ग्रामीण में बात की गई है, ठीक है। तो ये गलत पॉइंट है, या ध्यान रखिएगा, ऐसे हमसे गलतियां हो जाती हैं EXAM में भी। तो इसका उद्देश्य है ग्रामीण घरों में पाइप पानी की आपूर्ति, और पहले में गलती क्या है कि ये पेयजल और स्वच्छता विभाग ने इस मिशन को शुरू किया है।
अगला देख लेते हैं national institute of wind energy, ये कहाँ पर स्थापित है? ये स्थापित है चेन्नई में, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। फिर बात की गई है लाफर वक्र के संबंध में, कहा गया है कर की दर और कुल राजस्व प्राप्ति के बीच संबंध को प्रदर्शित करता है और इसके मुताबिक कर की दर एक इष्टतम सीमा तक बढ़ाने से ही राजस्व प्राप्ति में वृद्धि होती है। ठीक है, तो ये दोनों कथन बिल्कुल सही है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। फिर हमको बताना है कौन सा सही सुमेलित नहीं है। ऑस्ट्रेलियाई जो समूह है वो कहा गया है रासायनिक एवं जैविक हथियारों से संबंधित है। उसके बाद कहा गया है परमाणु आपूर्तिकर्ता समूह, इसका संबंध परमाणु हथियार बनाने में परमाणु सामग्री के उपयोग को रोकना था। और वासेनर अरेंजमेंट के लिए कहा गया है ये जैविक हथियार से संबंधित है। तो ये तीसरा जो है यही हमारा सुमेलित नहीं है, ये गलत है, क्योंकि इसका संबंध जैविक हथियारों से नहीं पारंपरिक हथियारों के निर्यात से है। ठीक है, तो ये गलत हो जाएगा। और तीसरा जो एमटीसीआर दिया हुआ है मिसाइल प्रौद्योगिकी नियंत्रण शासन, ये मिसाइल उपकरण और प्रौद्योगिकी के निर्यात को हतोत्साहित करता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं हाइब्रिड एन्युटी मॉडल के संबंध में। कहा गया है कि 2016 में भारत में राजमार्ग परियोजनाओं के लिए इसको पेश किया गया था और इसके तहत निजी कंपनी को पहले 20 साल तक टोल वसूलने का अधिकार दिया जाता है और इस मॉडल के तहत जो निजी कंपनी परियोजना के वित्त पोषण का अधिक बोझ वहन करती है। यहाँ पर जो हमारा सही हो जाएगा वो पहला और तीसरा है, दूसरा कथन जो है वो गलत हो जाएगा क्योंकि इस मॉडल के अंतर्गत जो ये टोल वसूलने की बात की गई है ये गलत है। निजी कंपनी को टोल वसूलने का कोई भी अधिकार नहीं दिया गया है, ये कथन गलत है। ठीक है, तो ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते हैं national investment and infrastructure fund के संदर्भ में। पहले में कहा गया है वर्तमान में चालीस हजार करोड़ रुपए का कॉर्पस है इसमें और ये सेबी के तहत वैकल्पिक निवेश कोष के रूप में पंजीकृत है और इसमें हमें सही कथन का चुनाव करना है, तो दोनों कथन बिल्कुल सही है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। फिर कोर सेक्टर के संबंध में कहा गया है औद्योगिक उत्पादन सूचकांक में ये आठ कोर क्षेत्रों का भारांश चालीस दशमलव दो सात परसेंट होता है। बिल्कुल सही पॉइंट है। देखिए कोर जो भी इंडस्ट्रीज है मैं आपको बता देती हूँ उनके वेटेज के हिसाब से, क्योंकि एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है और इससे क्वेश्चन बन सकता है, तो ये सुन लीजिए। सबसे ज़्यादा जो वेटेज होता है वो होता है कच्चे तेल, सबसे ज़्यादा सॉरी होता है रिफाइनरी प्रोडक्ट्स का, उसके बाद होता है इलेक्ट्रिसिटी का, उसके बाद आता है स्टील, फिर आता है कोल, फिर क्रूड ऑयल, फिर नेचुरल गैस, सीमेंट और अंत में फर्टिलाइजर्स। ठीक है, तो ये वेटेज के हिसाब से मैंने सीक्वेंस बता दिया है। दूसरे में कहा गया है कि कोर सेक्टर में सबसे ज़्यादा भारांश यानी कि वेटेज किसका है, विद्युत क्षेत्र का। तो मैंने आपको अभी अभी बताया है सबसे ज़्यादा भारांश किसका है, रिफाइनरी प्रोडक्ट्स का, ना कि विद्युत जो है वो सेकंड नंबर पर आता है। इसलिए हमारा जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन ए केवल सही है।
आगे श्रेयस योजना के बारे में कहा गया ये योजना जो है ये मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा शुरू की गई है। इसका नाम अब क्या हो गया है? शिक्षा मंत्रालय। कार्यक्रम का उद्देश्य है भारतीय युवाओं को रोजगार के अवसर प्रदान करना ताकि वे नौकरी के लिए अनुभव और स्टाइपेंड प्राप्त कर सकें। फिर कहा गया है इस पहल में ऐसी पहल है जिसमें तीन केंद्रीय मंत्रालयों के कार्यक्रम शामिल हैं, यानी कि एचआरडी मिनिस्ट्री, मानव संसाधन विकास मंत्रालय का, कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय का और अंत में श्रम और रोजगार मंत्रालय का। तो यहाँ पर सारे कथन इसके संबंध में सही दिए हुए हैं, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। देखिए श्रेयस का फुल फॉर्म क्या है ये सुन लीजिए। श्रेयस का फुल फॉर्म है scheme for higher education youth in apprenticeship और skills. Scheme for higher education youth in apprenticeship और स्किल्स। तो ये थोड़ा फुल फॉर्म हमें पता होना चाहिए। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। स्मॉल सेविंग स्कीम, इसके संदर्भ में दिए गए हैं कथन। पहले में कहा गया है कि इनके लिए ब्याज दरें जो हैं वो त्रैमासिक रूप में घोषित की जाती हैं और श्यामला गोपीनाथ पैनल ने इसके लिए मार्केट लिंक्ड ब्याज दर प्रणाली की सिफारिश की थी और इसके तहत बचत जमा, मासिक आय जमा और आवर्ती जमा भी शामिल होते हैं। सभी बिल्कुल सही है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। पापलाड्स यानी कि संसद सदस्य स्थानीय क्षेत्र विकास योजना के संबंध में हमें कथन दिए हुए हैं और कौन सा कथन सही नहीं है ये बताना है हमको। कहा गया ये योजना जो है एक ग्रामीण विकास मंत्रालय के तहत आती है और संसद के नामित सदस्य इस योजना के तहत देश के किसी भी क्षेत्र में विकास कार्य की सिफारिश कर सकते हैं। फिर कहा गया है कि इसको एक साल के लिए स्थगित कर दिया गया है। तो जो हमारा पहला कथन है ये गलत है, दूसरा कथन सही है और तीसरा कथन भी यहाँ पर गलत हो जाएगा। देखिए ये योजना दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे में घोषित की गई थी और शुरू में ये ग्रामीण विकास मंत्रालय के नियंत्रण में ही थी, लेकिन बाद में जब अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे में इसको सांख्यिकी और कार्य जो कार्यान्वयन मंत्रालय है उसके पास स्थानांतरित कर दिया गया था। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि ये योजना चर्चित भी रही है इसलिए पूछी जा सकती है। और इसके साथ ही जो ये तीसरा कथन है ये गलत हो जाएगा क्योंकि इसको एक साल के लिए नहीं स्थगित किया गया है, इसको दो वर्षों के लिए सस्पेंड किया गया है। ठीक है, तो जो सही नहीं पूछा गया है पहला भी गलत हो गया है, तीसरा भी गलत हो गया है, ऑप्शन बी हो जाएगा। आगे देखते हैं, कॉल मनी की बात की गई है और कहा गया है इसके अंतर्गत एक दिन के लिए उधार दिया जाता है, वहीं टर्म मनी के अंतर्गत चौदह दिन से ज़्यादा की अवधि के लिए दिया जाता है। और जो कॉमर्शियल पेपर होता है ये एक ऋण उपकरण होता है जो कंपनियों के द्वारा एक साल से ज़्यादा के लिए धनराशि जुटाने के लिए जारी किया जाता है। तो यहाँ पर हमारा कौन सा कथन सही है? पहला और दूसरा कथन बिल्कुल सही है, तीसरा कथन गलत हो जाएगा। क्यों गलत हो जाएगा? क्योंकि जो कॉमर्शियल पेपर यानी कि वाणिज्य पत्र ये एक अल्पकालिक ऋण साधन है, ठीक है, और जो कंपनियों द्वारा आमतौर पर एक वर्ष तक की अवधि के लिए धन जुटाने के लिए जारी ज़्यादा किया जारी किया जाता है और यहाँ पर एक साल से ज़्यादा की बात लिखी हुई है। तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन हमारा कौन सा हो जाएगा? Option number A.
फिर देखते हैं लाइसोसोम के निर्माण में कौन सा कोशिका अंग शामिल होता है? तो ये होता है गोल्जी काय, ऑप्शन बी। फिर हमें बताना है पौधों में से किस ऊतक को विभाजित ऊतक के रूप में जाना जाता है? तो पौधों में से किस ऊतक को जाना जाता है? ये जाना जाता है मेरिस्मेटिक ऊतक, मेरिस्मेटिक टिश्यू। फिर जानवरों में वसा का भंडार ये कहाँ पर होता है? तो वसा का भंडार होता है एडिपोज ऊतक में, एडिपोज ऊतक में वसा का भंडार होता है। आगे दिया हुआ है कि लसिका का क्या कार्य होता है? ये जल का अस्थायी संचय करता है, बड़े अणुओं जैसे कि प्रोटीन जो आदि हैं इनको रुधिर परिसंचरण तल में, तंत्र में डालता है और वसा का परिवहन। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी, ये सारे ही कार्य होते हैं लसिका के, लसिका यानी कि लिम्फ, ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। फिर मानव आंख के संबंध में कहा गया है कि प्रकाश एक पतली झिल्ली से होकर आंख में प्रवेश करता है जिसको कॉर्निया कहा जाता है। आइरिस जो है ये आंख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करता है। तो यहाँ पर कथन हमें बताना है कौन सा सही है, ये दोनों कथन बिल्कुल सही है, ऑप्शन सी करेक्ट है। फिर हमको सही सुमेलित बताना है, कौन सा सही सुमेलित दिया हुआ है? पायरिया दिया हुआ है, एंटअमीबा जिंजिवेलिस और स्लीपिंग सिकनेस ट्रिपोनोसोमा और एथलीट फूट दिया हुआ है माइकोबैक्टीरियम लेप्री। यहाँ पर जो कथन सही है वो पहला और दूसरा है। एथलीट फूट जो होता है वो ट्राइकोफाइटोन से होता है, किससे होता है? ट्राइकोफाइटोन से। तो यहाँ पर ये गलत हो जाएगा। ये स्लीपिंग सिकनेस ट्रिप्नोसोमा सही है और पायरिया एंटअमीबा जिंजिवलिस ये बिल्कुल सही है। तो ये याद रखिएगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। देखिए इसको भी बता देती हूँ, माइको जो बैक्टीरियम लेप्री दिया हुआ है इससे लेप्रोसी यानी कि कुष्ठ रोग होता है, ठीक है। तो लेप्री से याद रखिएगा, लेप्रोसी रोग की बात हो रही है। उसके बाद इंद्रधनुष के बारे में कहा गया है, इंद्रधनुष हमेशा सूर्य के विपरीत दिशा में बनता है और इसका निर्माण अपवर्तन, फैलाव और पूर्ण आंतरिक अपवर्तन के द्वारा होता है। तो यहाँ पर पहला और दूसरा दोनों ही कथन बिल्कुल सही है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। फिर इनमें से कौन पौधों के लिए दीर्घ मासिक पोषक तत्व है? तो निकिल, मैग्नीशियम, तांबा, कैल्शियम और सल्फर। यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा दूसरा, चौथा और पांचवा, यानी मैग्नीशियम, कैल्शियम और सल्फर, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। फिर शैवालों के संदर्भ में कहा गया है ये स्वपोषी होते हैं। कुछ शैवालों में फ्लैजेला पाया जाता है और इनकी कोशिका में सेल्यूलोज की बनी हुई कोशिका भित्ति पाई जाती है। यहाँ पर ये तीनों ही कथन बिल्कुल सही है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। फिर घटपर्णी के संदर्भ में हमको देखना है, कहा गया है पहला कथन है कि इसमें पत्ती घटनुमा सरपन जो संरचना में परिवर्तित हो जाती है और इसमें आने वाले कीट को पाचक रस के माध्यम से पचा लिया जाता है। ये कीट के माध्यम से अपनी नाइट्रोजन की आवश्यकता को पूरा करते हैं। यहाँ पर ये तीनों ही जो हमारे कथन है बिल्कुल सही है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा।
आगे अनऑक्सी श्वसन के संदर्भ में कहा गया है, जो ये पूरी प्रक्रिया है ये कोशिका द्रव्य में संपन्न होती है और ये पाइरुवेट एथेनॉल का निर्माण होता है इसमें, और ग्लूकोज का एक ग्राम अणु से एटीपी के अड़तीस अणु का निर्माण होता है। तो यहाँ पर ये हमारा जो कथन सही हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी पहला और दूसरा कथन बिल्कुल सही है, तीसरा कथन यहाँ पर गलत हो जाएगा। ऑप्शन ए करेक्ट है क्योंकि इसमें ग्लूकोज के एक ग्राम अणु से एटीपी यानी एडेनोसाइन ट्राइफॉस्फेट के दो अणु बनते हैं, ठीक है, तो ऑप्शन ए करेक्ट है यहाँ पर। फिर प्रश्न है कि गन्ने में किसके छिड़काव के द्वारा तने की जो लंबाई है उसमें वृद्धि की जा सकती है, तो ये जिब्रेलिन, ठीक है। अगला देख लेते हैं, प्रतिध्वनि की उत्पत्ति किससे होती है? तो प्रतिध्वनि की उत्पन्न होती है, उत्पत्ति होती है ध्वनि के परावर्तन के कारण। ऑप्शन ए यहाँ पर सही हो जाएगा। डॉपलर प्रभाव देखा जाता है ध्वनि तरंगों में और प्रकाश तरंगों में, दोनों में ही देखा जाता है। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। कहा गया है कि बारिश के दिनों में अधिक दूरी से भी आवाज क्यों सुनाई देती है, तो ऐसा क्यों होता है? ऑप्शंस देख लीजिए, ऑप्शंस पढ़ लीजिए, मैं आपको एक सेकंड के अंदर इसका आंसर बता देती हूँ। यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी ध्वनि आर्द्र हवा में अधिक तेजी से गति करती है, इसलिए बारिश के दिनों में हमें दूरी से भी आवाज सुनाई पड़ती है। ऑप्शन बी करेक्ट है। फिर किसी डिवाइस का मैक एड्रेस क्या है? तो मैक एड्रेस क्या होता है? पहले दिया हुआ है आईपी एड्रेस है, डिवाइस का हार्डवेयर आइडेंटिफिकेशन नंबर है, किसी सॉफ्टवेयर का यूनिक नंबर है, या बैंकिंग सिस्टम से जुड़ी डिवाइस की पहचान संख्या है। तो ये डिवाइस का हार्डवेयर आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है मैक एड्रेस, ठीक है। मैक का फुल फॉर्म है media access control. Option B correct हो जाएगा यहाँ पर। फिर कोलाइड विलयन के संदर्भ में कहा गया है ये पदार्थों का, दो पदार्थों का विषमांग मिश्रण होता है और इसमें क्या होता है, कणों को अति सूक्ष्मदर्शी की सहायता से ही देखा जा सकता है। अंत में, अंत में दिया हुआ है कि जो दूध है वो इसका एक एग्जाम्पल है। तो यहाँ पर ये सारे ही कथन बिल्कुल सही हैं, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इनमें से कौन तांबे के यौगिक यौगिक हैं? तो तांबे के कौन कौन से यौगिक हैं? श्वेत कांसा, रोल्ड गोल्ड और जर्मन सिल्वर, ये तीनों ही हैं, इसलिए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। फिर आयोडीन का उपयोग कब किया जाता है? आयोडेक्स जैसे पीड़नाशक जो पीड़ानाशी होते हैं उनमें किया जाता है, और टिंचर आयोडीन से ही बना होता है। दोनों बातें बिल्कुल सही हैं, ऑप्शन सी हो जाएगा। फिर आता है कौन सा सही सुमेलित है। दिया हुआ है कि जिप्सम जो है ये कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट होता है और वाटर गैस जो है ये कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन गैस से बनती है, और संगमरमर की बात की गई है कैल्शियम कार्बोनेट। तो यहाँ पर बी हो जाएगा आंसर। जिप्सम जो है ये गलत मिला हुआ है, ये कैल्शियम सल्फेट होता है, ठीक है। तो ये कैल्शियम सल्फेट होता है और कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट जो दिया हुआ है ये क्या होता है, ये होता है प्लास्टर ऑफ पेरिस यानी कि पीओपी, राइट। तो अगला देख लेते हैं, ये बात की गई है अगस्त्यवनम बायोलॉजिकल पार्क की। तो अगस्त्यवनम बायोलॉजिकल पार्क कहाँ है? तमिलनाडु में। सॉरी, तमिलनाडु में नहीं, केरला में है। यहाँ पर ऑप्शन डी करेक्ट होगा, यहाँ पर केरल होगा correct answer. Agastyavanam biological park पड़ता है केरला में और इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ सत्तानवे में, तो ये याद रखिएगा, केरला में है। फिर अगला प्रश्न देखते हैं। पर्यावरण प्रभाव आकलन के संदर्भ में कहा गया है कि किसी भी प्रस्तावित प्रोजेक्ट के निर्णयन के पहले पर्यावरणीय, सामाजिक और आर्थिक प्रभाव की पहचान करने का ये एक साधन है और भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम में इसे शामिल किया गया है। तो यहाँ पर हमसे सही कथन पूछा गया है। एनवायरमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट के संदर्भ में दोनों कथन बिल्कुल सही है, ऑप्शन सी हो जाएगा। फिर केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण के संदर्भ में कहा गया है कि ये एक सांविधिक संस्था है और दूसरा कथन है कि इसकी स्थापना 1973 में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 के अंतर्गत की गई थी। तो यहाँ पर कौन सा हमारा कथन सही हो जाएगा? पहला जो कथन है ये बिल्कुल सही है, दूसरा कथन जो है ये गलत हो जाएगा क्योंकि चिड़ियाघर को वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के प्रावधानों के अनुसार विनियमित किया जाता है और राष्ट्रीय चिड़ियाघर नीति उन्नीस सौ अट्ठानवे द्वारा ये निर्देशित किए जाते हैं। ठीक है, लेकिन जो इसकी स्थापना 1973 दी हुई है ये गलत है क्योंकि इसकी स्थापना उन्नीस सौ बानवे में हुई है। तो इसकी स्थापना कब हुई है? उन्नीस सौ बानवे में हुई है और वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 के प्रावधानों के अनुसार इनको विनियमित किया जाता है और राष्ट्रीय चिड़ियाघर नीति उन्नीस सौ अट्ठानवे के द्वारा इनको निर्देशित किया जाता है। तो उत्तर हमारा यहाँ पर ऑप्शन ए करेक्ट है। फिर हम देखते हैं राष्ट्रीय वन्य जीव बोर्ड के संबंध में कहा गया है ये एक सांविधिक निकाय है। उसके बाद बताया गया है कि अध्यक्षता प्रधानमंत्री के द्वारा की जाती है और वन्य जीव संरक्षण के लिए नीतियों के संबंध में सरकार को केवल ये सलाह दे सकता है। तो यहाँ पर ये सारे कथन बिल्कुल सही हैं, ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। फिर बात आती है कौंडिन्य वन्यजीव अभ्यारण्य की। ये कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है आंध्र प्रदेश में। ठीक है, कौंडिन्य वन्य जीव अभ्यारण्य आंध्र प्रदेश में स्थित है। यहाँ पर एशियन एलिफेंट्स काफी संख्या में पाए जाते हैं। उसके बाद आता है लाइकेंस। ये शैवाल और कवक से निर्मित होता है, आपको पता है। तो यहाँ पर आंसर हमारा क्या हो जाएगा? Option number C, option C correct हो जाएगा। फिर बायोमैग्निफिकेशन का क्या है संबंध है इनमें से? तो नष्ट ना होने वाले प्रदूषकों की मात्रा का भोजन श्रृंखला में बढ़ाना, जनसंख्या में लगातार वृद्धि, जल निकायों को प्रदूषित होना या मनुष्य का पर्यावरण पर पड़ने वाला प्रभाव। यहाँ पर बायोमैग्निफिकेशन का संबंध होता है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा इससे। फिर माइक कार्यक्रम, माइक कार्यक्रम के लिए कहा गया है कि ये दक्षिण एशिया में 2003 में शुरू किया गया था और इसका संबंध टाइगर संरक्षण से है और ये साइट्स द्वारा शुरू किया गया है। यहाँ पर हमारा पहला और तीसरा जो कथन है ये बिल्कुल सही है, दूसरा गलत हो जाएगा क्योंकि इसका संबंध हाथियों से है ना कि टाइगर संरक्षण से, ये हाथियों के संरक्षण से संबंधित है। ऑप्शन यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, फिर हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। लाल पांडा के संदर्भ में कहा गया है कि इसको कैट बियर भी कहा जाता है, बिल्कुल सही बात है, और ये पश्चिमी घाट में पाया जाता है। ये भी कथन हमारा, ये पश्चिमी घाटों में नहीं, ये कहाँ पर पाया जाता है? ये पाया जाता है पूर्वी घाटों में, यानी कि अरुणाचल प्रदेश में ये पाया जाता है, सिक्किम में पाया जाता है, ठीक है। तो ये पश्चिमी गलत दिया हुआ है, ये नॉर्थ ईस्ट में पाया जाता है बेसिकली, ना कि पश्चिमी घाट ना ही पूर्वी घाट। ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। लाल पांडा को कैट बियर कहते हैं, ये याद रखिएगा। फिर दिया गया है इनमें से कौन कैमोफ्लाज की विशेषता है, यानी कि छद्म आवरण, गिरगिट, डेड लीफ मेंटिस और तितली। तो ये कौन सा छद्म रूप धारण कर लेते हैं, किसकी विशेषता है? ये सभी हैं, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। देखिए कुछ प्राणियों में परिवेश के साथ घुल मिल जाने की क्षमता होती है, उसी को छद्मावरण कहते हैं, ठीक है। तो उनका जो छद्म रूप से आवरण कर लेते हैं, ये एक सामान्य अनुकूलता होती है, इन तीनों में पाई जाती है, ऑप्शन डी हो जाएगा। फिर प्रश्न है कौन सुपोषण के प्रभाव है? पानी की पारदर्शिता में कमी, शैवाल वृद्धि, ऑक्सीजन की मात्रा में वृद्धि। तो पहला और दूसरा जो है ये सुपोषण, सुपोषण का मतलब क्या होता है? यूट्रोफिकेशन के प्रभाव है, मात्रा में ऑक्सीजन की वृद्धि नहीं कमी होती है, इसलिए ये ऑप्शन ये इसमें नहीं इंक्लूड होगा। फिर मरुस्थलीकरण का क्या प्रभाव है? मरुस्थलीकरण से कुपोषित मवेशियों से पर होता है प्रभाव इनका, ग्लोबल वार्मिंग प्रभाव है इसका, या मृदा अपरदन और लवणीयता में वृद्धि। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ये सभी पर इन मरुस्थलीकरण का इन सभी पर प्रभाव हमें ये सभी प्रभाव दिखाई देते हैं। फिर हम देखते हैं अगला प्रश्न, प्रवाल भित्तियों के लिए खतरा पैदा करते हैं, सागरीय अम्लीकरण, पर्यटन, परमाणु परीक्षण और हरिकेन। तो इनमें से कौन सा खतरा पैदा करते हैं? ये सभी पैदा करते हैं प्रवाल भित्तियों के लिए खतरा। फिर global coral reef monitoring network, इसकी स्थापना कब की गई थी? इसकी स्थापना की गई थी वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। संक्रमणकालीन परितंत्र में क्या-क्या शामिल होता है? ज्वारनदमुख, मैंग्रोव और कोरल रीफ। तो इसमें क्या-क्या शामिल होता है? पहला और दूसरा, ये संक्रमणकालीन परितंत्र है। देखिए यानी कि ऐसी जगह जो जल और स्थल दोनों के बीच की हो, ठीक है, उसको संक्रमणकालीन परितंत्र कहा जाता है। और ये कोरल रीफ जो है ये संक्रमणकालीन में नहीं आएगा, ये समुद्री परितंत्र में आ जाएगा, इसलिए इसमें इंक्लूडेड नहीं है। फिर आगे बढ़ते हैं, आनुवांशिक इंजीनियरिंग मूल्यांकन समिति के संदर्भ में कहा गया है ये विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय के तहत कार्य करती है। और दूसरे में कहा गया है वर्तमान में वाणिज्य रूप से उपलब्ध एकमात्र जीएम फसल कौन सी है? बीटी कॉटन। तो इसका जो सही कथन है वो ऑप्शन बी हो जाएगा। पहला गलत हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर जो दिया हुआ है ये गलत है। ये समिति पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के अधीन कार्य करती है, ना कि विज्ञान प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अधीन। आगे बढ़ते हैं। ड्यूडोंग के संबंध में कहा गया है, हमें गलत कथन का चुनाव करना है। तो यहाँ पर गलत कौन सा है वो देख लेते हैं। ये छोटी मछलियों को खाता है, ये कथन गलत है, ऑप्शन सी। बाकी जो सही है हम देख लेते हैं उनको। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में वल्नरेबल श्रेणी में है, बिल्कुल सही बात है। स्तनधारी वर्ग का जीव है। और तीसरे में कहा गया है कि भारत में ये कच्छ की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी और अंडमान निकोबार द्वीप समूह में पाया जाता है। तो यहाँ पर ये तीनों कथन जो है वो बिल्कुल सही है। जो सी ऑप्शन है वो गलत हो जाएगा। ठीक है, ये समुद्री घास खाने वाले शाकाहारी जीव होते हैं, ये छोटी मछलियों को नहीं, समुद्री घास को खाते हैं। अगला प्रश्न है, कौन असमतापी जीव है? मगरमच्छ, सांप, घोंगा और कबूतर। तो पहला, दूसरा और तीसरा जो है ये क्या, कौन से जीव है? असमतापी यानी कि कोल्ड ब्लडेड। ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर हमारा। फिर अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अरुंधति स्वर्ण योजना ये किस राज्य की योजना है? तो ये है असम राज्य की योजना। अरुंधति आ से है और असम आ से है, तो इस तरह से आप इसको लर्न कर सकते हैं। अरुंधति स्वर्ण योजना असम राज्य की है। फिर आता है देश का पहला ई वेस्ट क्लिनिक। ये बहुत ही ज़्यादा प्रचलित रहा है और पूछा भी गया है कई एग्जाम्स में, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, भोपाल इसका आंसर हो जाएगा। फिर आता है कहाँ पर international conference on nano science and nano technology 2020 का आयोजन किया गया? ये किया गया था कोलकाता में। आगे बढ़ते हैं। बाली जात्रा त्योहार के संदर्भ में कहा गया है ओडिशा में वार्षिक रूप से आयोजित होने वाला मेला है ये। उसके बाद कहा गया है कि ये नई फसल की कटाई के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। यहाँ पर हमारा कौन सा कथन सही है? सही पूछा गया है, पहला कथन बिल्कुल सही है, दूसरा कथन बिल्कुल गलत है। क्यों गलत है? ये मनाया जाता है कार्तिक पूर्णिमा के दिन, ठीक है, इसलिए पहला कथन सही है, दूसरा कथन गलत हो जाएगा। ऑप्शन यहाँ पर हमारा जो सही है वो है ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, तो ऐसे त्यौहार पूछ लिए जाते हैं, एग्जाम में पूछा भी गया है अभी रिसेंटली। तो बाली जात्रा त्यौहार ओडिशा से संबंधित है, याद रखिएगा। फिर आता है देश में अंगदान के क्षेत्र में किस राज्य का पहला स्थान है? तो वो कौन सा राज्य है इनमें से? वो है महाराष्ट्र, ऑप्शन बी। फिर export credit guarantee corporation of India के संबंध में कहा गया है ये वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के अंतर्गत आता है और निर्यात के लिए ऋण जोखिम बीमा को बढ़ावा भी देता है। यहाँ पर दोनों कथन बिल्कुल सही है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस, ये दिवस भी पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। यहाँ पर जो हमारा करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? पंद्रह मार्च को। और जो राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस है वो कब मनाया जाता है? चौबीस दिसंबर को। तो याद रखिएगा पंद्रह मार्च को विश्व उपभोक्ता दिवस की बात हो रही है और चौबीस दिसंबर को जो मनाया जाता है वो है राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस। ठीक है, अगला देख लेते हैं, जो हाल ही में जारी की गई है India survey on higher education 2018, ये जो आईशे जिसको भी बोलते हैं, इसके संदर्भ में हमको बताना है कौन सा सही नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर पहला दिया हुआ है रिपोर्ट मानव संसाधन विकास मंत्रालय जारी करता है। इसके मुताबिक जो सकल नामांकन अनुपात बढ़कर छब्बीस छब्बीस पॉइंट तीन हो गया है और इसमें कहा गया है देश में उच्च शिक्षण संस्थानों की संख्या में कमी आई है और महिला नामांकन जो है उसमें वृद्धि हुई है। तो सी वाला जो कथन है यहाँ पर सही नहीं पूछा गया है, वो सही नहीं है, क्योंकि जो उच्च शिक्षण संस्थान की, की जो संख्या है इसमें कमी नहीं, इसमें बढ़ोतरी देखी गई है। ठीक है, तो अगला देख लेते हैं, मिड डे मील के संदर्भ में हमें गलत कथन बताना है, कौन सा सही नहीं है। तो इसको जल्दी से आप देख लीजिए, मिड डे मील इंपॉर्टेंट है और आपने पढ़ा भी ज़रूर होगा इसके बारे में। तो जो कथन सही नहीं है वो ऑप्शन बी हो जाएगा। ये योजना 2002 से संचालित नहीं हो रही है, उन्नीस सौ पंचानवे से संचालित हो रही है। और जो बाकी कथन सही है उनको एक बार देख लेते हैं। कक्षा एक से आठ तक के बच्चों को गर्म पका हुआ भोजन उपलब्ध कराया जाता है और इसका संचालन एचआरडी मिनिस्ट्री, जो अब शिक्षा मंत्रालय हो गया, उसके द्वारा किया जा रहा है। इसके तहत सरकारी सहायता प्राप्त विद्यालयों को भी शामिल किया जाता है। तो ये बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखते हैं अब हम। बात की गई है भारत सरकार ने कोरोना संकट के मद्देनजर पीएम केयर्स ट्रस्ट स्थापित किया है। इसके संदर्भ में हमको सही कथन का चुनाव करना है। तो ये सही कथन हो जाएगा ऑप्शन डी यहाँ पर, ये मानव निर्मित और प्राकृतिक दोनों प्रकार की आपदाओं को शामिल करेगा। ठीक है, फिर इसका हम और भी बात कर लेते हैं इसके बारे में थोड़ी। इसका जो अध्यक्ष होगा वो कौन होगा? यहाँ पर गृह मंत्री लिखा हुआ है, लेकिन इसके अध्यक्ष प्रधानमंत्री होंगे, ना कि गृह मंत्री, इसीलिए गलत है। उसके बाद दिया हुआ है इस फंड में दान कर में जो दान कर में छूट के लिए मान्य नहीं है, तो कर में उसको छूट नहीं मिलेगी अगर आप इसमें दान कर रहे हैं। और ये प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत कोष का ही एक हिस्सा है, तो ये एक इसका एक हिस्सा नहीं है, ये अलग है और प्रधानमंत्री राष्ट्रीय कोष जो है वो अलग है। आगे बढ़ते हैं, स्टेट डिजास्टर रिस्पॉन्स फंड। कहा गया है कि ये गृह मंत्रालय ने कोरोना वायरस को इस फंड के दायरे में शामिल कर दिया है और ये जो फंड है ये केवल राज्यों में सृजित किया जाता है। फिर कहा गया है कि संघ राज्य क्षेत्रों में नहीं किया जाता है इसका सृजन, और इसकी स्थापना आपदा प्रबंधन अधिनियम के तहत की गई है। पहला और तीसरा सही है, जो दूसरा कथन है यहाँ पर वो गलत हो जाएगा। क्यों गलत होगा ये कथन यहाँ पर? देखिए, क्योंकि संघ राज्य क्षेत्रों में नहीं लिखा है, जबकि इसको, इस फंड को वहाँ पर भी सृजित किया जाएगा। और ये जो है, ये जो आपदा प्रबंधन अधिनियम है ये 2005 में आया था, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। अगला इसका आंसर जो है हमारा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देख लेते हैं आप। ऑपरेशन संजीवनी ये किस देश ने चलाया है? ये भारत के द्वारा चलाया गया था। ऑप्शन यहाँ पर हमारा करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और भारत ने कोविड नाइन्टीन के खिलाफ लड़ाई में सहायता के रूप में ऑपरेशन संजीवनी चलाया था और इसके तहत मालदीव को लगभग छः टन आवश्यक दवाओं की दवाएं जो थी वो उपलब्ध कराई थी। उसके बाद आता है कोरोना महामारी के दौरान भारत सरकार आरोग्य सेतु ऐप के प्रयोग को बढ़ावा दे रही है और इसके संदर्भ में हमको सही कथन बताना है। तो सही कथन इसके संदर्भ में कौन सा है देख लेते हैं। पहला कहा है ये ऐप ब्लूटूथ एल्गोरिदम और कृत्रिम बुद्धिमत्ता का प्रयोग करता है, ये कथन बिल्कुल सही हो गया है। और इसको कौन सा मंत्रालय चला रहा है? तो मंत्रालय इसका महिला एवं बाल विकास मंत्रालय लिखा हुआ है, गलत है। कौन से मंत्रालय के द्वारा चलाया जा रहा है? इलेक्ट्रॉनिक्स एंड सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन ए करेक्ट है, ये हमने देख लिया है। बाकी फिर लिखा हुआ ये लॉकडाउन ऐप जो है वो लॉकडाउन के दौरान गर्भवती महिलाओं को आपातकालीन सुविधाएं देने हेतु विकसित किया गया है, ये भी गलत है, आप जानते हैं। और परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा भी नहीं चलाया जा रहा है। कौन सा मंत्रालय है ये याद रखिएगा, इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय। आगे बढ़ते हैं, जो नेचर रैंकिंग इंडेक्स 2020 है ये किस संस्थान का, इसमें किस संस्थान को पहला स्थान मिला है? तो वो संस्थान है council of scientific and industrial research. Option A correct है यहाँ पर। फिर उत्तर प्रदेश के नगरों को उनके प्राचीन नाम के साथ हमको सुमेलित करना है। सबसे पहले दिया हुआ है फिरोजाबाद। फिरोजाबाद का जो पुराना नाम है वो है चंद्रवार, और बिठूर का पुराना नाम है ब्रह्मावर्त, मथुरा का पुराना नाम है मधुपुरी, हस्तिनापुर का पुराना नाम है दान तीर्थ। ठीक है, तो यूपी से भी क्वेश्चंस काफ़ी बन रहे हैं, तो इसको आप एक बार फिर से देख लीजिए। फिरोजाबाद हो गया चंद्रवार, बिठूर हो गया ब्रह्मावर्त, मथुरा हो गया मधुपुरी और हस्तिनापुर हो गया दान तीर्थ। ऑप्शन यहाँ पर हमारा करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। फिर हम देखते हैं इनमें से किसे राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के बत्तीसवें और उत्तर प्रदेश के आठवें जिले के तौर पर शामिल किया गया है, तो वो कौन सा जिला है? वो है शामली। फिर प्रश्न है कि कौन सुमेलित है इसमें से, तो किशनपुर वन्यजीव अभ्यारण्य जो है ये दिया हुआ है चंदौली में, जबकि ये कहाँ पर पड़ता है? लखीमपुर खीरी में। रानीपुर वन्यजीव अभ्यारण्य जो है ये चित्रकूट, ये बिल्कुल सुमेलित है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। हस्तिनापुर दिया हुआ है महाराजगंज में, जबकि ये मेरठ, मुजफ्फरनगर, हापुड़, अमरोहा और बिजनौर में पड़ता है। महावीर स्वामी वन्यजीव अभ्यारण्य पड़ता है ललितपुर में, ना कि मैनपुरी में। अगला प्रश्न देख लेते हैं, एक जिला एक उत्पाद यानी कि वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना के संदर्भ में कहा गया है। देखिए इससे भी इस बार प्रश्न आया था R O A R O के एग्जाम में इस तरह का, तो ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। जो भी इंपॉर्टेंट डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनके आपको प्रोडक्ट्स पता होने चाहिए। तो यहाँ पर कौन सा सही है ये देख लेते हैं हम। तो फैज़ाबाद गुड़ बिल्कुल सही है और बलिया बिंदी ये बिल्कुल सही है। हमीरपुर कालीन से संबंधित नहीं है हमीरपुर के लिए, और दूसरा सहारनपुर जनजातीय शिल्प के लिए नहीं है। ठीक है, हमीरपुर के लिए जूती और सहारनपुर के लिए काष्ठ शिल्प उत्पाद निर्धारित किए गए हैं। हमीरपुर के लिए क्या किया गया है? जूती, और सहारनपुर के लिए किया गया है काष्ठ शिल्प उत्पाद। यहाँ पर आंसर हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। आगे बढ़ते हैं, खरवार जनजाति ये किस धर्म को मानते हैं? खरवार जनजाति तो ये मानते हैं इस्लाम धर्म को। खरवार जनजाति इस्लाम धर्म को मानती है।
फिर बात की गई है मानव अंतरिक्ष उड़ान के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस ये कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 12 अप्रैल को। 12 अप्रैल को मनाया जाता है इसको। अगला प्रश्न है मधुबन गाजर ये क्या है? तो मधुबन गाजर है बायोस्फी सॉरी बायोफोर्टिफाइड गाजर। बायोफोर्टिफाइड गाजर मधुबन गाजर है, ठीक है। बायोफोर्टिफाइड क्या होता है? जिसमें कुछ कृत्रिम रूप से उसमें कुछ प्रोटीन्स या कार्बोहाइड्रेट्स या फैट्स किसी की मात्रा को बढ़ा देना ताकि वो और न्यूट्रिशियस हो जाए, ठीक है। अगला प्रश्न है एशियन डेवलपमेंट बैंक के संदर्भ में कहा गया है कि सबसे बड़ा अंशधारक चीन है, इसका मुख्यालय मनीला में बताया गया है और सभी सदस्य इसमें एशिया के ही हैं। तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर सही नहीं पूछा गया है तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा क्योंकि मनीला ये बिल्कुल सही है। इसमें सबसे बड़ा जो अंशधारक है वो चीन ना होकर कौन सा देश है? जापान, ठीक है। जापान इसका सबसे बड़ा अंशधारक देश हो जाएगा। और यहाँ पर सभी सदस्य एशिया के नहीं हैं, एशिया के बाहर के भी हैं। इसमें से अड़सठ सदस्य हैं जिसमें से 49 जो सदस्य हैं वो एशिया के हैं और बाकी बाहरी देशों के हैं। और सबसे बड़ा अंशधारक मैंने बता दिया है आपको, अंशधारिता जापान की है और उसके बाद आता है संयुक्त राज्य अमेरिका, ठीक है। और इसका जो एशियन डेवलपमेंट बैंक का मुख्यालय है ये मनीला में है। फिर मिशन पूर्वोदय, इसका संबंध किससे है? इसका संबंध है पूर्वी भारत को देश का एकीकृत स्टील हब बनाना, ये है मिशन पूर्वोदय, ऑप्शन सी। हम आते हैं अब अंतिम प्रश्न पर, किस कार्य के लिए भारी जल का प्रयोग किया जाता है? नाभिकीय रिएक्टर में मंदक के रूप में, ट्रेसर के रूप में, नाभिकीय रिएक्टर में शीतलक के रूप में। तो यहाँ पर जो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा उपरोक्त सभी। इसके साथ हमारा ये टेस्ट कंप्लीट हुआ। आई होप आपको बहुत कुछ इसमें सीखने को मिला होगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक और शेयर कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और साथ ही इसको सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you so much.